नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, जब भी आप आपके घर का वायरिंग करने जाते हैं या फिर किसी और से करवाते हैं तो वहाँ पे जो आपका घर का वायरिंग होता है आप अपने मन से कर देते हो, यानी कि आप कहीं भी स्विच बोर्ड को लगा देते हो, कहीं भी फैन को लगा देते हो, कहीं भी लाइट को लगा देते हो। दोस्तों, क्या आपको मालूम है कि हमारे घर के वायरिंग करने के लिए कुछ रूल बनाया गया है और उन्हीं रूल को फॉलो करते हुए हमें घर का वायरिंग करना होता है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार से आपके घर का वायरिंग करोगे, वो भी एक स्टैंडर्ड के हिसाब से। यहाँ पे स्टैंडर्ड की बात हो रही तो दोस्तों समझ लीजिए, जो हमारा स्टैंडर्ड है वो बी आई एस यानी कि ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड के द्वारा बनाया गया है। तो बी आई एस के द्वारा जो रूल बनाया गया है उसी रूल को मैं आपको बताऊंगा और आप उस रूल को फॉलो करते हुए आपके घर का वायरिंग कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो हमारे घर का वायरिंग के लिए वायर इस्तेमाल किया जाएगा वहाँ पे कलर कोडिंग का इस्तेमाल करना है। दोस्तों देखिएगा, जो आपका रेड वायर होगा उसको आपको हमेशा फेस वायर के साथ कनेक्ट करना होता है। ये हमारा रेड वायर है, इस रेड वायर को हम फेस के लिए इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद जो हमारा ब्लैक वायर होता है, ब्लैक वायर को हम न्यूट्रल के जैसे इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, उसके बाद में आपके घर में अर्थिंग का भी कनेक्शन करना होता है। अब अर्थिंग का कनेक्शन करने के लिए आपको ग्रीन वायर का इस्तेमाल करना पड़ेगा। दोस्तों, ग्रीन वायर या फिर येलो ग्रीन वायर एक अर्थिंग के लिए वायर होता है। दोस्तों, जैसी आप कहीं भी ये वाली वायर देखते हो, येलो और ग्रीन वाली, तो आपके दिमाग में यही आता है कि ये अर्थिंग का केबल है। सेम टू सेम यदि आप रेड वायर देखोगे तो आपके माइंड में यही आता है कि ये फेस वायर है, और जब आप ब्लैक वायर देखते हो तो आपके माइंड में ये आता है कि ये न्यूट्रल वायर है। तो यहाँ पे जो आपके माइंड में फेस सप्लाई न्यूट्रल सप्लाई आ रहा है वायर को देख के, ये केवल एक स्टैंडर्ड की वजह से आ रहा है। यानी कि जो हमारा बी आई एस है उनके द्वारा जो रूल बनाया गया है कि हमें फेस के लिए रेड वायर इस्तेमाल करना है, न्यूट्रल के लिए ब्लैक वायर और अर्थिंग के लिए ग्रीन वायर इस्तेमाल करना है, उसी के वजह से हमारे माइंड में ये आ जाता है कि रेड वायर फेस के लिए, न्यूट्रल वायर के लिए ब्लैक और अर्थिंग के लिए ग्रीन वायर। ठीक है, तो ये हो गया बेसिक चीज। उसके बाद में देखिए, जब हमारे घर का वायरिंग करते हैं तो हमारे घर में जितने भी कंपोनेंट होंगे सबके सब कंपोनेंट में आई एस आई का चिन्ह होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, यदि किसी कंपोनेंट में आई एस आई का चिन्ह नहीं है तो आपको उस कंपोनेंट को नहीं खरीदना है। ठीक है, हर एक कंपोनेंट पे आई एस आई का मार्क होना ही चाहिए। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में जब भी आप आपके घर का वायरिंग कराने जाते हैं तो जो आपके घर में पावर सप्लाई आता है, यानी कि आपका जो इलेक्ट्रिक पोल होता है वहां से जो पावर सप्लाई आता है वो एनर्जी मीटर में जाता है। अब एनर्जी मीटर से जो आउटपुट पावर सप्लाई मिलता है वहां से जो पावर सप्लाई जाती है उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। अब यहाँ से जो पावर सप्लाई जाएगा उसको हम एक एमसीबी या फिर एक स्विच के साथ कनेक्ट कर देते हैं, जिससे कि हम पूरे घर को लाइट को यदि हमें बंद करना हो तो उसको बंद कर सके। ठीक है, तो यहाँ पे जो हमारा एनर्जी मीटर है उसके बाद में जो पावर सप्लाई जाएगा उसको एक स्विच के साथ कनेक्ट करना है, चाहे तो वो एमसीबी हो या फिर नॉर्मल प्रकार के स्विच हो। ठीक है, उसके बाद में आपका जो घर का वायरिंग होता है वहां पे आपको एक फ्यूज या फिर एमसीबी का इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पे बेटर ये होगा कि आप वहां पे एमसीबी इस्तेमाल कर लीजिए, आपको अलग से एक स्विच का इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं पड़ेगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, इस वायरिंग में यहाँ पे एक एमसीबी इस्तेमाल किया गया है, उसके बाद में एक आरसीसीबी का इस्तेमाल किया गया है।
दोस्तों यहाँ पे जो एमसीबी इस्तेमाल किया जाता है इसके बहुत सारे बेनिफिट हो जाते हैं, जैसे कि आप पूरे घर का लाइट को बंद कर सकते हैं एक बार में, यानी कि इस स्विच को ऑफ करके पूरे घर का लाइट बंद कर देंगे। उसके बाद में ये जो हमारा एमसीबी होता है ये हमें शॉर्ट सर्किट का प्रोटेक्शन देता है और ओवरलोड का प्रोटेक्शन देता है, यानी कि यदि आपके घर का जो लोड है वो ज़्यादा हो जाता है उस कंडीशन में हमारा एमसीबी बंद हो जाएगी, ठीक है। और यदि किसी कारण से दो वायर आपस में टच हो जाता है, यानी कि फेज और न्यूट्रल वायर आपस में टच भी हो जाएगा, तो उस कंडीशन में भी ये एमसीबी क्या करेगा, पूरे घर का लाइट को बंद कर देता है। इसीलिए आपके घर में एमसीबी का उपयोग करना जरूरी है, ठीक है। उसके बाद में आपको आरसीसीबी का भी इस्तेमाल करना होता है। ये जो आरसीसीबी होता है वो क्या करता है, यदि किसी कारण से अर्थ फॉल्ट होता है, दोस्तों यहाँ पे अर्थ फॉल्ट का मतलब ये है कि यदि किसी कारण से जो हमारा फेज सप्लाई होता है, यदि ये फेज सप्लाई किसी मेटल पार्ट से या फिर हम जाके उसको टच कर देते हैं तो क्या होता है, जो पावर सप्लाई है यानी कि करंट है वो हमारे बॉडी से फ्लो होने लगेगा। उस कंडीशन में हमें इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है, ठीक है। तो उसी इलेक्ट्रिक शॉक से प्रोटेक्शन के लिए हमें घर में आरसीसीबी को इस्तेमाल करना पड़ता है, ठीक है। तो आप हमेशा आपके घर में आरसीसीबी और एमसीबी का इस्तेमाल जरूर करिएगा, ठीक है दोस्तों। अब इसके बाद में बीआईएस के द्वारा एक और रूल बनाया गया है जिसमें ये कहा गया है कि आपके घर में जितने भी कंपोनेंट है, जैसे कि बल्ब, फैन, एसी, कूलर, पंखा, जो भी है, उन सभी के कंट्रोलिंग के लिए स्विच का इस्तेमाल किया जाना चाहिए। और जो स्विच है उसको हमेशा फेज सप्लाई के द्वारा कंट्रोल करना है, यानी कि हमारा जो स्विच है उसको हम फेज सप्लाई देंगे और स्विच के आउटपुट टर्मिनल से जो फेज सप्लाई जाएगा वो इक्विपमेंट के लिए चला जाएगा, यानी कि जो हमारा बल्ब है और जो फैन है उसको चली जाएगी, ठीक है। यानी कि यहाँ पे जो हम कंट्रोलिंग करें वो केवल फेज सप्लाई का कंट्रोलिंग करें। दोस्तों बहुत जगह मैंने देखा हूँ कि हमारे घर का वायरिंग जब किया जाता है तो वहाँ पे हम न्यूट्रल सप्लाई का कंट्रोलिंग कर देते हैं। ये बहुत ही गलत चीज़ है। यदि आप न्यूट्रल सप्लाई का कंट्रोलिंग करते हैं तो उस कंडीशन में क्या होगा, आप स्विच को बंद करके इस बल्ब को रिपेयर करने लगोगे, ठीक है। अब रिपेयरिंग करने के समय आपको यहाँ पे फेज सप्लाई मिलेगा। अब यदि आप यहाँ पे पावर सप्लाई को चेक नहीं करते और गलती से वहाँ पे हाथ रख देते हैं तो आपको इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है। इसीलिए आपको हमेशा स्विच के साथ में फेज सप्लाई को कनेक्ट करना है और जो हमारा न्यूट्रल पावर सप्लाई होगा वो डायरेक्टली इक्विपमेंट को चली जाती है, ठीक है दोस्तों। अब जो बीआईएस के द्वारा जो दूसरा रूल बनाया गया है, इस रूल में ये कहा गया है कि आपके घर का जो वायरिंग है उसको दो भागों में डिवाइड करना है। पहला तो लाइट एंड फैन का सर्किट और दूसरा पावर सर्किट, ठीक है। अब यहाँ पे समझ लीजिए लाइट एंड फैन का सर्किट क्या है और पावर सर्किट क्या है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारा मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड है। इसमें से जो पावर सप्लाई गया है, एक ये वाली और एक ये वाली, ये दो भागों में डिवाइड है। ये जो हमारा पावर सप्लाई गया है वो एक लाइट और फैन जो सर्किट है उनके लिए गया है और ये वाला सर्किट केवल पावर सॉकेट के लिए गया है। यानी कि आपका जो लाइट और फैन होता है उसको हमें कम पावर सप्लाई देना पड़ता है, यानी कि जो उसका करंट रेटिंग होता है वो बहुत कम होता है। इसीलिए हमारा जो लाइट एंड फैन है उसके लिए अलग ही सर्किट बना देंगे, ठीक है। उसके बाद जो आपका पावर सर्किट है, पावर सर्किट का मतलब ये है कि आपके घर में इस्तेमाल किया जाने वाला हीटर, फ्रिज, कूलर जितने भी होंगे सब पावर सर्किट के अंतर्गत आ जाएंगे, ठीक है। अब जो आपके पावर सॉकेट होते हैं उनके लिए पावर सप्लाई अलग ही जाना चाहिए, ठीक है। ये हमारा पावर सॉकेट हो गया। अब यहाँ पे देख सकते हो ये जो हमारा पावर सॉकेट है, इस पावर सॉकेट को पावर सप्लाई देने के लिए हमारा जो मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड है इससे पावर सप्लाई डायरेक्ट ले जाके दे दिया गया है। अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज और आप देख सकते हो, जो हमारा लाइट और फैन के लिए सर्किट है वहाँ पे 2.5 स्क्वायर एमएम का वायर इस्तेमाल किया गया है और जो आपका पावर सॉकेट है उसके लिए 4 स्क्वायर एमएम का वायर इस्तेमाल किया गया है। यानी कि आपका पावर सॉकेट में ज्यादा लोड को कनेक्ट करना होता है, इसीलिए यहाँ पे हमें मोटे वायर का इस्तेमाल करना पड़ता है। दोस्तों यदि आप जानना चाहते हो कि आपको कहाँ पे कितने एमएम का वायर का इस्तेमाल करना चाहिए तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बना चुका हूँ, उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पे क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों देखिए, अब यहाँ पे जो हमारा सर्किट है उस सर्किट से रिलेटेड एक और रूल बनाया गया है। उस रूल में ये कहा गया है कि आपके घर में जो सर्किट है यदि आप लाइट एंड फैन के लिए इस्तेमाल करें तो वहां पे जो आप उप परिपथ यानी कि सब सर्किट बनाते हैं तो वहां पे जो सब सर्किट होगा वो 10 से ज्यादा नहीं होना चाहिए। यहाँ पे सब सर्किट का मतलब क्या है एक बार समझ लीजिए। आप देखिए ये जो हमारा स्विच बोर्ड है, इस स्विच बोर्ड के द्वारा हम फैन और बल्ब को इस्तेमाल करें, यानी कि ये हमारा लाइटिंग सर्किट हो गया। अब ये जो हमारा लाइटिंग सर्किट है, इस सर्किट में पावर सप्लाई इस डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड से आया है। अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज और देख सकते हो, यहाँ पे एक और स्विच बोर्ड है, इस स्विच बोर्ड के द्वारा लाइट और फैन का कंट्रोल किया जा रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो हमारा स्विच बोर्ड है, इस स्विच बोर्ड को पावर सप्लाई इस स्विच बोर्ड के द्वारा दिया गया है, यानी कि यहाँ से एक वायर को लूप करके इस स्विच बोर्ड को दिया गया है। इसी प्रकार से हम चाहें तो यहाँ से एक और वायर को लूप करके दूसरे स्विच बोर्ड में पावर सप्लाई को दे सकते हैं। तो यहाँ पे जो ये वाला लूप है इसको हम बोलते हैं उप परिपथ यानी कि सब सर्किट, ठीक है। तो इस प्रकार के यदि आप सब सर्किट बनाते हैं तो वहां पे आपका जो सब सर्किट होगा वो 10 से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे जो आपका सब सर्किट है उस सर्किट के लिए भी एक और रूल बनाया गया है जिसमें ये कहा गया है कि आपका जो स्विच बोर्ड है उस स्विच बोर्ड में जो लोड कनेक्ट होगा यानी कि टोटल लोड होगा वो 800 वाट से ज्यादा नहीं होना चाहिए। यानी कि आपका जो फैन बल्ब सबके सबको कैलकुलेट करना है कि कितने वाट कंज्यूम करें। यदि वो 800 वाट से ज्यादा हो जाता है वहां पे आपको जो आपका सब सर्किट है उसको कम करना है, यानी कि दूसरे स्विच बोर्ड को आपको डायरेक्ट पावर सप्लाई देना पड़ेगा। आप इन स्विच बोर्ड के द्वारा पावर सप्लाई को लूप नहीं कर सकते, ठीक है। यानी कि आपका जो ये वाला वायर है इस वायर में केवल 800 वाट तक ही लोड जाना चाहिए, उससे ज्यादा लोड इस वायर में नहीं जाना चाहिए। ये कंडीशन केवल आपके लाइटिंग वाले सर्किट में हो जाएगा। अब दोस्तों देखिएगा यहाँ पे जो हमारा स्विच बोर्ड है इस स्विच बोर्ड में एक सॉकेट भी कनेक्ट किया गया है। अब ये जो सॉकेट है इसके लिए भी एक रूल बनाया गया है। रूल में ये कहा गया है कि ये जो हमारा सॉकेट है इस सॉकेट में हम केवल 100 वाट का लोड को ही कनेक्ट कर सकते हैं। यदि आपका लोड 100 वाट से ज्यादा है तो उस कंडीशन में आपको पावर सॉकेट का इस्तेमाल करना है। आपका जो लोड है यदि 100 वाट से कम है तो आप इस स्विच बोर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे जो हमने 3-4 रूल देखे ये सब रूल हमारे लाइटिंग और फैन के जो सर्किट है उसके लिए हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमारा पावर सर्किट है इसके लिए भी कुछ रूल बनाया गया है। इस रूल में ये कहा गया है कि जो हमारा पावर सॉकेट होता है उसके द्वारा जो हम उप परिपथ बनाते हैं यानी कि सब सर्किट बनाते हैं तो वहां पे दो से ज्यादा सब सर्किट नहीं होना चाहिए। यानी कि ये जो हमारा पावर सॉकेट है इस पावर सॉकेट से हम पावर सप्लाई को लूप करके दूसरे पावर सॉकेट को दे सकते हैं। उसके बाद में यहाँ से भी एक वायर को लूप करके दूसरे पावर सॉकेट को दे सकते हैं। यानी कि हम यहाँ पे केवल दो सब पावर सॉकेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे यदि आप चाहते हो कि यहाँ से एक और वायर को लूप करके दूसरे पावर सॉकेट को दे दें तो वो गलत हो जाएगा। आपका जो बी एस I rule है उसके हिसाब से आप केवल दो सब सर्किट का इस्तेमाल कर सकते हैं पावर सॉकेट के कंडीशन में, ठीक है दोस्तों। उसके बाद में दोस्तों देखिए ये जो हमारा पावर सॉकेट है इन सभी पावर सॉकेट में जो हम लोड कनेक्ट करेंगे वो 3000 वाट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यानी कि यहाँ पे जब हम वाट का मेजर करेंगे यानी कि कितना लोड हमारा कनेक्ट है यहाँ पे मेजर करेंगे वो 3000 वाट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यदि आपका जो लोड है वो 3000 वाट से ज़्यादा होता है तो वहाँ पे आपको अलग से सर्किट को बिछाना पड़ेगा, यानी कि अलग से वायर को लगाना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे आपको ये याद रखना है कि यदि आपका जो पावर सॉकेट है उसमें जो लोड कनेक्ट करे तो वो 3000 वाट से कम होना चाहिए, ठीक है। अब इसके बाद में ये जो हमारा पावर सॉकेट है इससे रिलेटेड एक और रूल बनाया गया है जिसमें ये कहा गया है कि ये जो हमारा पावर सॉकेट है इसमें हम केवल 1000 वाट का लोड को ही कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे 1000 वाट का मतलब होता है 1 किलो वाट, यानी कि आपका जो लोड है उसको यदि इस सॉकेट के द्वारा चालू और बंद करना है तो वहां पे केवल 1000 वाट होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। अब जो हमारा नेक्स्ट रूल है इस रूल में ये कहा गया है कि जो हमारा गेट है गेट को ओपन करते ही जो लेफ्ट हैंड साइड में दीवार होती है इस दीवार पे हमारा जो लाइटिंग का स्विच बोर्ड है वो लगा होना चाहिए। दोस्तों आपके घर में आप भी नोटिस किए होंगे कि आपका जो घर है उस घर का जो गेट है उसको ओपन करते हो तो आप देखते हो कि आपका जो लेफ्ट हैंड साइड में दीवार है वहां पे स्विच बोर्ड लगा होता है। यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में स्विच बोर्ड इसलिए लगाया जाता है कि यदि आपके घर में पूरा अंधेरा भी है उस कंडीशन में भी आप अपने आप यानी कि हाथ को वहां पे टच करके डायरेक्ट लाइट को चालू कर सकते हैं बिना देखे भी। दोस्तों आपके घर में आप भी नोटिस किए होंगे कि जो आपका घर का गेट होता है उसको ओपन करते ही जो आपका लेफ्ट हैंड साइड में दीवार है उस दीवार पे आपके घर के लाइटिंग का स्विच बोर्ड होता है। यदि आपने नोटिस नहीं किया तो आज ही जाके उसको चेक करिएगा, आपके घर के लेफ्ट हैंड साइड में आपका स्विच बोर्ड लगा ही होगा, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे जो हमारा स्विच बोर्ड लगा होगा उसके लिए भी एक रूल बनाया गया है। जो आपका स्विच बोर्ड है वो आपके जमीन से यानी कि जो फ्लोर है उस फ्लोर से 1.3 मीटर ऊंचाई पे होना चाहिए, यानी कि आपका जो ये फ्लोर है उस फ्लोर से 1.3 मीटर हाइट पे होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। अब इसके बाद में हमारे घर में जो लाइट होती है वो लाइट हमारे फ्लोर से यानी कि जो जमीन है उस जमीन से 2.5 मीटर के हाइट पे होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। जैसे कि आप देख सकते हो ये जो लाइट है इस लाइट का हाइट इस जमीन से 2.5 मीटर होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। अब इसके बाद में हमारे घर में जो फैन होती है उस फैन के लिए एक रूल बनाया गया है। उस रूल में ये कहा गया है कि ये जो हमारा फैन है इस फैन का जो ब्लेड है ये जो ब्लेड है उसका हाइट इस जमीन से यानी कि फ्लोर से 2.4 मीटर से कम नहीं होना चाहिए। उसके बाद में ये जो हमारा फैन का ब्लेड है इसका हाइट 3 मीटर से ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। यानी कि जो आपका फैन है वो जमीन से 2.4 मीटर से लेकर 3 मीटर के बीच में होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। अब इसके बाद में एक और रूल बनाया गया है जिसमें ये कहा गया है कि आपका जो वॉशरूम है और आपके घर के बाहर में जितने भी कंपोनेंट लगाए जाना है, यानी कि जहां पे पानी आने की संभावना होती है वहां पे जो आप इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट इस्तेमाल करोगे वो सभी के सभी वाटर प्रूफ होना चाहिए। यहाँ पे इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट का मतलब कि आपका जो बल्ब है, होल्डर है, स्विच है, सॉकेट है, सबके सब वाटर प्रूफ होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। उसके बाद आपका जो स्विच बोर्ड है उसमें आपको अर्थिंग का कनेक्शन करना ही करना है, यानी कि जो आपका सॉकेट है उस सॉकेट में जो मोटा वाला पिन होता है, ये वाली और ये वाली, ठीक है, इस पिन में आपको अर्थ वायर को कनेक्ट करना ही करना होता है। अब यहाँ पे एक चीज और देखिएगा, ये जो हमारा सॉकेट है इस सॉकेट में जो राइट हैंड पिन होती है इस पिन में हमें फेज सप्लाई कनेक्ट करना होता है और लेफ्ट हैंड साइड में न्यूट्रल पावर सप्लाई को कनेक्ट करना होता है। तो यहाँ पे इस चीज को हमेशा याद रखिएगा, राइट हैंड साइड में हम फेज सप्लाई को कनेक्ट करेंगे और लेफ्ट हैंड साइड में न्यूट्रल पावर सप्लाई को कनेक्ट करेंगे और जो हमारा मोटा वाला पिन है इस पिन में हम अर्थिंग को कनेक्ट करते हैं, ठीक है दोस्तों। अब इसके बाद में अर्थिंग से रिलेटेड एक और रूल बनाया गया है जिसमें यह कहा गया है कि आपके घर में जितने भी मेटल वाले पार्ट्स हैं, जैसे कि आपका जो main distribution board, cooler, fridge, आपके जो पानी के पाइप है, सब के सब अर्थ किया जाना चाहिए, ठीक है दोस्तों। यानी कि आपके जितने भी कंपोनेंट है जिसमें इलेक्ट्रिक करंट आने की संभावना होती है सबको अर्थ कर दीजिए, जिससे क्या होगा कि यदि किसी कारण से इस मेटल पार्ट में यदि करंट आ जाता है तो वो क्या होगा, इस अर्थ वायर के द्वारा जमीन में चली जाएगी। अब इसके बाद में अर्थिंग से रिलेटेड एक और रूल बनाया गया है जिसमें यह कहा गया है कि जो आपका अर्थ वायर है इसको कभी भी आप किसी भी स्विच के द्वारा कंट्रोल नहीं कीजिए, यानी कि जो आपका अर्थिंग है वो जमीन से लेकर डायरेक्ट ही आपके स्विच बोर्ड में, आपके पानी के पाइप में या फिर जो भी आपके घर में इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट है जो कि मेटल के, उसके साथ डायरेक्ट कनेक्ट हो जाना चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे आपको अर्थिंग वायर के साथ में किसी प्रकार का स्विच का इस्तेमाल नहीं करना है। दोस्तों आज के इस वीडियो के द्वारा मैं जितने भी रूल आपको बता रहा हूँ House Wiring करने के लिए, उन सभी रूल का मैंने एक पीडीएफ फाइल बना दिया हूँ, यानी कि इस वीडियो का मैंने पीडीएफ फाइल बना दिया हूँ। यदि आप उसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ, आप वहां पे क्लिक करके उस पीडीएफ फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद में बीआईएस के द्वारा एक और रूल बनाया गया है जिसमें यह कहा गया है कि यदि आपके घर में थ्री फेज पावर सप्लाई आ रहा है तो वहां पे आप कलर कोडिंग का इस्तेमाल करिएगा। आप कलर कोडिंग में आर फेज के लिए रेड वायर और वाई फेज के लिए येलो वायर और बी फेज के लिए ब्लू वायर का इस्तेमाल करना है, यानी कि एल वन के लिए रेड वायर, L2 के लिए येलो वायर और L3 के लिए ब्लू वायर का इस्तेमाल करना है। दोस्तों यहाँ पे कलर कोडिंग का इस्तेमाल इसलिए कहा गया है क्योंकि यदि आप एक फेस को दूसरे फेस का साथ कनेक्ट कर दोगे तो वहां पे शॉर्ट सर्किट हो सकता है। इसलिए यदि आप कलर कोडिंग का इस्तेमाल करते हैं तो आपको मालूम होगा कि कौन सा फेस सप्लाई कहाँ पे है, ठीक है। अब इसके बाद में जो हमारा थ्री फेज पावर सप्लाई है उसके लिए एक रूल बनाया गया है। दोस्तों रूल में ये कहा गया है कि जो आपका थ्री फेज पावर सप्लाई है उन सभी पावर सप्लाई पे जो लोड कनेक्ट होगा वो सबके सब बराबर होना चाहिए। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पर डायग्राम में देख सकते हो, सकते हो ये जो हमारा थ्री फेज मोटर है इसको थ्री फेज पावर सप्लाई देना पड़ता है, इसलिए हमने आर वाई बी तीनों के तीनों फेज सप्लाई को कनेक्ट कर दिया है। यानी कि इस मोटर के द्वारा तीनों फेज सप्लाई पे बैलेंस लोड है, यानी कि बराबर लोड है। लेकिन जो हमारा लाइटिंग पावर सर्किट होता है उस सर्किट में हमें केवल सिंगल फेज पावर सप्लाई का इस्तेमाल करना पड़ता है, यानी कि आर फेस, वाई फेस या फिर बी फेस का इस्तेमाल करना पड़ता है। कोई भी एक फेस का इस्तेमाल करेंगे और न्यूट्रल पावर सप्लाई का इस्तेमाल करेंगे। इस कंडीशन में आपको क्या करना होता है कि आपका जो कुछ लोड है उसको आर फेस में कनेक्ट करना है, कुछ लोड को वाई फेस में और कुछ लोड को बी फेस में कनेक्ट करना होता है, ठीक है दोस्तों। इस प्रकार से कनेक्शन करना है कि आपका जो लोड है यानी कि R phase, Y phase, B phase है, सबके सब फेस में same to same load connect हो, यानी कि सबके सब में बैलेंस लोड हो, ठीक है दोस्तों। अब जो हमारा नेक्स्ट रूल है, नेक्स्ट रूल में ये कहा गया है कि हमारा जो घर का वायरिंग है वो कंप्लीट होने के बाद आपको मेगर के द्वारा घर का वायरिंग को टेस्ट करना है। घर के वायरिंग को टेस्ट करने के लिए आपको क्या करना है, जो आपका मेन स्विच है इसको ऑफ कर दीजिए और ऑफ करने के बाद आपके घर में जितने भी स्विच है सबके सबको चालू कर दीजिए और चालू करने के बाद आप मेगर से पूरे घर का जो अर्थ फॉल्ट है उसको मेजर कर लीजिए, यानी कि इंसुलेशन का जो रेजिस्टेंस है उसको मेजर कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। अब इसके बाद में जो रूल बनाया गया है उस रूल में ये कहा गया है कि जो आपका मेगर है उसके द्वारा आपको लीकेज करंट का भी वैल्यू को मेजर करना है। दोस्तों यहाँ पे जो आपका लीकेज करंट का वैल्यू आएगा उसको आपको कंपेयर करना है। कंपेयर कैसे करोगे समझ लीजिए। आपको क्या करना है कि आपके पूरे घर का जो लोड है उसका करंट को मेजर करना है, यानी कि आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड होता है वहां पे जो पावर सप्लाई आएगा वहां पे आप क्लैम्प मीटर के द्वारा करंट को मेजर कर लीजिए कि आपके घर के जो पूरा लोड है वो कितना एम्पियर करंट को ले रहा है। तो यहाँ पे जो हमारा करंट है उस करंट को हमें 5000 से डिवाइड करना है। 5000 से जब हम डिवाइड करेंगे तो हमारे पास एक आंसर आ जाएगा। अब यहाँ पे जो वैल्यू आएगा उस वैल्यू को हमें क्या करना है कि लीकेज करंट से मैच करना है। अब यहाँ पे आपको ये देखना है कि जो आपका लीकेज करंट है वो इस करंट से, यानी कि जो हमारा घर का लोड है उसको 5000 से डिवाइड करने के बाद जो आंसर आया था उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए, यानी कि लीकेज करंट का मान एक बटा पाँच हजार से ज्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। अब इसके बाद में एक और रूल बनाया गया है जिसमें ये कहा गया है कि आपके घर में जो वायरिंग किया जाएगा उस वायरिंग को जो टेस्टिंग किया जाएगा सबके सब एक मेगर के द्वारा ही किया जाना चाहिए। अब इसके बाद में एक और रूल बनाया गया है जिसमें ये कहा गया है कि जो आपके घर में लाइट और फैन का सर्किट है और जो आपका पावर का सर्किट है उसका जो इंस्टॉलेशन किया जाएगा वो भारतीय विद्युत अधिनियम 1956।
यानी कि Indian Electricity रूल 1956 के अंतर्गत ही किया जाना चाहिए। यानी कि जो हमारा रूल है 1956 Indian Electricity कोड के द्वारा बनाया गया है, उसी रूल के हिसाब से ही आपके घर का वायरिंग करना है, ठीक है। उसके बाद में आपके घर का वायरिंग कराने से पहले आपको एक लेआउट बनाना है और उस लेआउट के हिसाब से ही पूरे घर का वायरिंग करना है। उसके बाद में आपके घर का जो वायरिंग किया जाएगा वो सभी के सभी एक Electrician के द्वारा किया जाना चाहिए जिसके पास में लाइसेंस हो electrical wiring का। यदि आपका जो Electrician है उसके पास में लाइसेंस नहीं है वायरिंग करने का, तो आपको उसके द्वारा कभी भी वायरिंग नहीं कराना चाहिए। तो यहाँ पे केवल आपको ट्रेंड पर्सन के द्वारा ही लाइटिंग का काम कराना होता है। तो आई होप कि दोस्तों यहाँ पे आप समझ गए होंगे कि आप क्या-क्या रूल को फॉलो करोगे आपके घर का वायरिंग करने के लिए। दोस्तों यहाँ पे यदि आपको किसी भी प्रकार का डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। मैं आपके कमेंट का वेट करूंगा और आपके हर एक कमेंट का जवाब जरूर दूंगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।